नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। हम सभी जान रहे हैं कि OPS और NPS का विकल्प प्रपत्र वर्तमान में शासन की ओर से भरवाया जा रहा है। तो इसी के संदर्भ में छत्तीसगढ़ शासन वित्त विभाग की ओर से एक निर्देश प्रसारित हुआ है। आप देख पा रहे हैं वित्त निर्देश आठ दो हज़ार तेईस। साथ ही साथ शासन की ओर से OPS लागू करने के लिए क्या दिशा निर्देश है और उसका क्रियान्वयन किस तरीके से होगा, उसी के संदर्भ में यह आदेश प्रसारित किया गया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं क्रमांक चौरानवे ऑब्लिक इक्कीस ऑब्लिक दो हज़ार तेईस ऑब्लिक वित्त नियम ऑब्लिक चार, नवा रायपुर अटल नगर, दिनांक तेईस दो दो हज़ार तेईस का यह आदेश है। तो इस आदेश की मुख्य बातें क्या है उसे हम सभी जान लेते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे विषय जो है, विषय में क्या कहा गया है, पेंशन प्रकरणों के निराकरण हेतु विभागाध्यक्ष स्तर पर पेंशन सेल का गठन कर, पेंशन सेल का क्या करना है, गठन करना है और पेंशन सेल का गठन करने के बाद नोडल अधिकारी नियुक्त करने के बाबत विस्तार से जानते हैं आगे इस आदेश या कहना चाहिए निर्देश में क्या कहा गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं छत्तीसगढ़ शासन वित्त विभाग के अधिसूचना दिनांक 11 मई 2022 द्वारा दिनांक 1/11/2004 से purani pension yojana बहाल की गई है। 1/11/2004 से purani pension yojana बहाल की गई है, आप जान रहे हैं। तो शासकीय सेवकों हेतु नवीन अंशदायी पेंशन योजना अर्थात NPS एवं purani pension yojana में से किसी एक का चयन करने का प्रावधान किया गया है। पहले ही शासन की ओर से एक निर्देश प्रसारित हुआ था जिसमें NPS या OPS का विकल्प का चयन करना होगा, उसमें से एक का हम सभी उससे संबंधित वीडियो आप सभी के साथ साझा किए थे। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में जाकर या डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं कि कैसे NPS OPS के विकल्प प्रपत्र भरना है और क्या दिशा निर्देश है। तो आगे जानते हैं। साथ ही साथ ऐसे शासकीय सेवक जिन्होंने purani pension yojana का विकल्प लिया है, अर्थात जिन्होंने OPS का चयन किया है तथा दिनांक 1/4/2022 या उसके बाद नियुक्त शासकीय सेवकों के लिए दिनांक 1/4/2022 से छत्तीसगढ़ सामान्य भविष्य निधि खाते का संधारण हेतु संचालक पेंशन को अधिकृत किया गया है। अर्थात छत्तीसगढ़ शासन की ओर से जीपीएफ खाते के संधारण हेतु संचालक पेंशन जो है उनको अधिकृत किया गया है। अर्थात जिन शासकीय सेवकों ने OPS विकल्प का चयन किया है तथा जिनकी नियुक्ति 1/4/2022 के बाद हुई है, उन सभी के लिए जीपीएफ खाते का संधारण करना है। उसके लिए संचालक पेंशन को अधिकृत किया गया है। आगे इस आदेश में क्या है उसको जानते हैं। विभिन्न विभागों में संधारित सामान्य भविष्य निधि के प्रकरण, gpf के जो भी प्रकरण होंगे, लंबित पेंशन प्रकरणों की समीक्षा एवं निराकरण के संबंध में क्या किया गया है, संचालक पेंशन एवं विभागों के मध्य समन्वय हेतु प्रत्येक विभाग में एक पेंशन सेल, पेंशन सेल का क्या करना है, गठन करना है। साथ ही साथ नोडल अधिकारी स्थापना ऑब्लिक पेंशन कार्यों में संलग्न अधिकारी का नामांकन किया जाना आवश्यक है। साथ ही साथ आगे आप देख पा रहे हैं, अतः समस्त विभाग उपरोक्तानुसार आवश्यक कार्यवाही कर एक सप्ताह में नामांकित नोडल अधिकारी का नाम, पदनाम एवं मोबाइल नंबर संचालक पेंशन को अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराने का कष्ट करेंगे। अर्थात इस आदेश में स्पष्ट किया गया है कि विभिन्न विभागों में जो जीपीएफ संधारण करना है और लंबित पेंशन प्रकरण होंगे उनकी समीक्षा निराकरण के लिए विभागों के मध्य समन्वय हेतु प्रत्येक विभाग में एक पेंशन सेल का गठन करना है और नोडल अधिकारी का गठन किया जाना है ताकि वे पेंशन और gpf से संबंधित कार्यों को बेहतर तरीके से कर सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.